आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों Gangubai Kathiawadi के, के बारे में। अब इनका एक टीजर आया था, संजय लीला भंसाली की मूवी है, बहुत बेहतरीन मूवीज बनाते हैं संजय लीला भंसाली, और इनका टीजर आया था, बहुत तगड़ा था। मतलब मैं एक्साइटेड हूं इनकी मूवी देखने के लिए, इन, इनकी स्टोरी देखने के लिए। एक डिबेट चलती है कि बॉलीवुड हमेशा आ, मतलब माफियाओं की स्टोरी दिखाता है, और ये सही है। मेरे ख्याल में हमको रामानुजम की स्टोरी देखनी चाहिए। बॉलीवुड ने कभी उस पर मूवी नहीं बनाई, लेकिन हॉलीवुड ने बनाई। लाल बहादुर शास्त्री की मूवी देखनी चाहिए, उस उन पे मूवी बननी चाहिए, अब्दुल कलाम पे मूवी बननी चाहिए। बट शायद पब्लिक उनको पसंद इतना ना करे। हम लोग भले ही अपने हीरोज को कितना ज्यादा ग्लोरीफाई करें, लेकिन कुछ एक आध को छोड़ दे, जैसे भगत सिंह हो गए, सुभाष चंद्र बोस हो गए, बाकी बहुत सारे ऐसे हीरोज हैं जिन पे मूवीज मेन स्ट्रीम शायद पब्लिक ना देखे। अब ये अच्छी बात नहीं है। आप खुद ही देखिए कि कितने कितनी बार ऐसा ट्रेंड चला है कि आप इन पे मूवी बनाओ, कितनी बार पब्लिक ने डिमांड किया। तो मेरे ख्याल में ऐसे हीरोज पे भी भारत के जो रियल हीरोज हैं उन पे मूवीज बननी चाहिए। बट एनीवे, आज हम बात करेंगे Gangubai Kathiawadi के बारे में। देखिए, ये मूवी फिर से विवादों में घिर गई है, वैसे ही पहले से ही विवादों में थी। इसमें क्या है कि मुंबई कोर्ट ने समन इशू किया है Alia Bhatt, संजय लीला भंसाली, एक डीफेमेशन केस इनके ऊपर किया गया है, मानहानि दावा। अब दोस्तों ये खबर क्या है हम इस लेक्चर में जानते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप जरूर अवेल करें और इंस्टा पे मुझे फॉलो करें। यहां पे मजिस्ट्रेट ने Alia Bhatt को, संजय लीला भंसाली और दो राइटर्स जो हैं, एस हुसैन जैदी और जेन बोर्गेस। हुसैन जैदी की आपने किताबें पढ़ी हैं? मैंने उनकी जितनी भी उन्होंने किताबें लिखी है सब पढ़ी है। इनफैक्ट मैंने दाऊद इब्राहिम का एक लेक्चर लिया था, उस पे मैंने उनकी किताब से ही काफी रेफरेंस उठाए हैं। तो हुसैन जैदी माफियाओं पे लिखते हैं, अंडरवर्ल्ड पे लिखते हैं, क्राइम राइटर है बेसिकली, रिपोर्टर थे पहले। तो हुसैन जैदी, जेन बोर्जेस, Alia Bhatt और संजय लीला भंसाली को समन भेजा गया है और यह बोला है कि आपको 21 मई को कोर्ट में आना है। अच्छा, ऐसा क्यों हुआ है? इनकी मूवी Gangubai Kathiawadi को लेके यहां पे एक आदमी है बाबूजी रावजी शाह, जो बोलता है कि मैं बेटा हूं Gangubai Kathiawadi का, एडॉप्टेड सन। उन्होंने सूट, लॉ सूट ये बोला है कि देखो मूवी जो दिसंबर में आएगी, जिस तरीके से मेरी माताजी का पोर्ट्रेल किया है वो बिल्कुल गलत है। पोस्टर में दोस्तों माफिया क्वींस ऑफ मुंबई, हालांकि ये एस हुसैन जैदी की किताब है माफिया क्वींस ऑफ मुंबई, उस पर बेस्ड है। पोस्टर में माफिया क्वीन बताया गया Gangubai Kathiawadi को। देखिए, Gangubai Kathiawadi की बात करें तो ये गुजरात के काठियावाड़ रीजन से आई थी। इनकी जो फैमिली थी वो काफी ज्यादा, काफी रसूख वाली थी, लेकिन इनको बॉलीवुड में काम करना था तो ये मुंबई आ गई। अब मुंबई आई कैसे?
इनको एक आदमी से प्यार हुआ, उन्होंने बोला मैं तुझको मुंबई ले जाऊंगा। प्यार हुआ और बहला फुसला के गंगूबाई को वो मुंबई ले आया और 500 रुपए में गंगूबाई को बेच दिया कमाठीपुरा में, जो कि मुंबई का रेड लाइट एरिया है। उसके बाद गंगूबाई ने काफी विरोध किया। कमाठीपुरा बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया है मुंबई का, और काफी विरोध किया, लेकिन उनको पता था कि वापस जा नहीं सकते, कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। फिर वो यहीं पे ही रह गई। लेकिन यहां पे रह के उन्होंने ब्रॉथल्स के लिए, कोठों के लिए, यहां पे जो काम करती थी, जो सेक्स वर्कर्स थी, उनके राइट्स के लिए बहुत काम किया है। तो उन्हीं की स्टोरी को इसमें दिखाया गया है। इनका इतना ज्यादा रसूख था दोस्तों कि इनकी जो फोटो थी वो हर सेक्स वर्कर अपने रूम में लगा के रखती थी। करीम लाला जो उस समय मुंबई के बहुत बड़े डॉन थे, इनको राखी सिस्टर मानते थे। हुआ क्या था कि जब गंगूबाई का, कमाठीपुरा में थी तो एक शौकत नाम का करीम लाला की गैंग का ही आदमी था। वो एक दिन गंगूबाई के पास आया, संबंध बनाया, लेकिन एकदम नोच खसोट दिया। इतनी बुरी हालत की थी, मारा पीटा, नोच खसोट दिया कि गंगूबाई हॉस्पिटल में भर्ती हो गई। फिर गंगूबाई गई करीम लाला के पास। करीम लाला से बोला कि आपके आदमी ने मेरे साथ ऐसा किया है। तो करीम लाला ने बोला कि ठीक है, अगली बार करे तो मुझे बताना। तो अगली बार जब वो आदमी गंगूबाई के पास आया तो करीम लाला भी पहुंचा और बहुत मारा उसको, और फिर बोला कि मेरी राखी बहन है। तो तब से गंगूबाई का रसूख और ज्यादा बढ़ गया। और यहां पे दोस्तों बहुत ज्यादा इज्जत थी गंगू, आज भी इज्जत है गंगूबाई की। तो दोस्तों ये मूवी जो है कैसे राइज हुआ इसके बारे में बात करती है। Alia Bhatt इसमें जो गंगूबाई का रोल प्ले कर रही है। लेकिन कंप्लेनेंट ने बोला है कि मेरी मदर को एज अ प्रोस्टिट्यूट किताब में दिखाया गया और मूवी में भी दिखाया गया है। फर्दर उनको एक ब्रॉथल कीपर के रूप में दिखाया गया है, ब्रॉथल मतलब कोठा, माफिया क्वीन के रूप में दिखाया गया है। ये सारी चीजें हमारी इमेज को खराब कर रही हैं। हमारी जो माता जी थी, जो अभी इनका स्वर्गवास हो गया, गंगूबाई की बात कर रहे हैं, ये उनकी इमेज को खराब कर रही हैं। मेरी मां ने हमेशा सेक्स वर्कर्स की राइट्स के लिए काम किया है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए काम किया है। नॉवेल को ऑलरेडी पब्लिश किया जा चुका है, लेकिन अभी तक नॉवेल के बारे में मुझे ज्यादा जानकारी नहीं थी। लेकिन जब सोशल मीडिया पे बहुत बज हुआ, ट्रेलर रिलीज हुआ, प्रोमो रिलीज हुआ, तब मुझे पता चला कि ये तो मेरी मां की कहानी है। यहां पे उनका सरनेम यूज किया है। अब दोस्तों सरनेम यूज किया है तो आप समझिए कि आ, उनकी एक रेपुटेशन है पूरे इस एरिया में। लेकिन अब लोग यहां पे जैसे ही प्रोमो आए आया इस मूवी का, तो लोग यहां पे आते हैं और बोलते हैं कि बेटी का रेट क्या है, डॉटर इन लॉ का रेट क्या है। तो ये सब गलत गलत कमेंट पास कर रहे हैं। साथ ही साथ कंप्लेनेंट ने यह भी बोला है कि हम लोगों से प्रोमो रिलीज करने के लिए, पिक्चर बनाने के लिए हमसे कंसेंट ही नहीं लिया, हमसे पूछा ही नहीं, without our knowledge, without our consent ये मूवी जो है वो रिलीज किया गया, प्रोमो को रिलीज किया गया है।
तो इस तरीके की इमेज दिखाना Gangubai without the consent of the family member, ये सिर्फ बदनाम कर रहे हैं हमको। जब नोवेल और प्रोमो आई, हमारे फैमिली मेंबर जो हैं वो मानसिक पीड़ा झेल रहे हैं। हर कोई आके कमेंट कर रहा है, उल्टे सीधे सवाल पूछ रहा है, ये गलत है। कंप्लेनेंट, कंप्लेनेंट ने ये जो कंप्लेन है ये नागपाड़ा पुलिस स्टेशन ने फाइल की है और मेकर्स ने ये बोला है कि अभी जो रिलीज डेट है, थिएट्रिकल रिलीज जो है वो मैंने शायद दिसंबर में बोल दिया था, I am sorry, theatrical release जो है 30 जुलाई, मतलब इसी साल 30 जुलाई को ये मूवी जो है वो रिलीज होगी। ओके, तो ये पूरी कहानी है। इसलिए अब 21 मई को जाना पड़ेगा, जो भी फिल्म मेकर्स हैं, राइटर्स हैं, कोर्ट में पेश होना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अक्सर ऐसी कंट्रोवर्सी हो जाती है मूवीज को लेके। जब मूवी का प्रोमो आता है, रिलीज होता है, तो कंट्रोवर्सी में वो घिरी जाती है। इससे मूवी को सबसे ज्यादा फायदा होता है, पब्लिसिटी हो जाती है ना। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, 13,500 सब्सक्राइबर, आप इसको जरूर ज्वाइन करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। आपको पीडीएफ मिल जाएगी यहाँ पे मेरे सारे लेक्चर्स की। ये मेरा इंस्टा अकाउंट है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.